सूर्यदेव ने स्यमंतक मणि अपने मित्र सत्राजित को दी। वह मणि प्रतिदिन में आठ भार सोना दिया करती थी और जहां वह पूजित होकर के रहती थी वहां कोई भी अशुभ नहीं होता था। एक बार श्री कृष्ण जी ने सत्राजित से कहा कि तुम अपनी मणि राजा उग्रसेन को दे दो, लेकिन वह बहुत लालची था, उसने मना कर दिया। एक दिन सत्राजित के भाई प्रसेन उस मणि धारण करके वन में गए। एक शेर ने उन्हें मार डाला। शेर को मार करके ऋक्षराज जामवंत स्यमंतक मणि ले गए, लेकिन इधर सत्राजित ने श्री कृष्ण जी पर चोरी का आरोप लगा दिया। भगवान श्री कृष्ण और जामवंत आपस में घमासान युद्ध कर बैठे। पराजित होकर के जब ऋक्षराज जामवंत ने भगवान जी को पहचान लिया कि वे ही पुराण पुरुष भगवान विष्णु है, तब कमल नयन श्री कृष्ण जी ने जामवंत जी को कष्टों से मुक्ति दी और जामवंत जी ने बड़े आनंद से उनकी पूजा करने के लिए अपनी कन्या कुमारी जामवंती को मणि के साथ उनके चरणों में समर्पित कर दिया। मुरलीधर स्यमंतक मणि ले आए और सत्राजित को दे करके उन्होंने अपना झूठा कलंक मिटा दिया और फलस्वरूप शर्मिंदा सत्राजित ने रमणियों में रत्न के समान अपनी कन्या सत्यभामा व स्यमंतक मणि दोनों ही श्री कृष्ण जी को दे दी। भगवान भास्कर यानी कि सूर्य देव की स्यमंतक मणि श्री कृष्ण जी ने राजा उग्रसेन को दे दी, लेकिन मणि को बचा लाने से सूर्य देव ने विशेष वरदान दिया कि जो श्री कृष्ण जी का भक्त होगा उस पर सूर्य देव की विशेष कृपा बरसेगी।